वाक फ्राम होम सुनने में तो कितना मज़िदा लगता है कि घर पे बैटके कोजी होके चिप्स खाते हुए या पकोरा काते हुए काम करेंगे पर अभी जिन लोग को करना पड़ रहा है उनको पता है कि आसल में ये कितना मज़िदा है तो अगर आप भी ये स्ट्रगल का पार्ट हो तो ये वीडियो आपको हेल्फ करने के लिए ही बनाएं हलो गुडियो मेंस मैं हूँ सत्यजीत और ग्रोनफिल्स के इस एपिसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है पहले तो मैं ये बोलना चाहूंगा कि अगर आप थोड़ा बहुत स्ट्रगल कर रहे हो या एफेक्टिव नहीं हो पा रहे हो तो टेक इट इजी इसमें आपका कोई फॉल्ट ही नहीं है आप चाहिद ये पहली बार कर ले हो और आपको थोरा सा एसिस्टेंस की ज़रूरत है और इस वीडियो पे मैं आपको वो एसिस्टेंस देने का पूरा को चुछ करूँ है तो चलिए देखते हैं वार्फ फॉर्म होम को आसान करने का 10 यूस्फूल टिप्स अरे वार्फ फॉर्म होम ही तो है तो बिस्तर पे बैट के ठेस लगा के अपना पैजामे पे चिप्स खाते हुए अराम से काम करेंगी बड़ वेट अगर अब भी ऐसे फैंटेसी पे है तो लेट मी टेल यू ऐसे काम पे फोकस करना आप जहां पे रेस्ट करते हैं वह आपके आप काम नहीं कर सकते सो घर के ही अलग सा एक स्पेस चुनिए जहां पे आप फ्रीली काम कर सकते हो घर का दूसरा मेंबर्स भी ना आए और प्रेफरेबली सन लाइट अच्छा था लेट मी टेल यू इतना ही करने से आप टैंजिबल चेंज़ देख पाएंगे अब आपको सेपरेट स्पेस मिल गया तो टिप नम्रो टू सेट सेपरेट वरकिंग आउर्स अपना काम के लिए पहले से ही स्ट्रिक्टली वरकिंग आऊरस सेट कर लिजिए और जिसना जल्दी हो सके अपना काम कर लेजिए यह तो मैं रात को भी कर सकता हूँ अभी rest कर सकते हैं. Procrastination को जितना हो सकते avoid कीजिए और अपने working hours को respect कीजिए. Don't worry, तब भी आपके हाथों में बहुत सारा time रहेगा. अब ये दोनों tips का कोई भी value नहीं रहेगा अगर आप tip number 3 follow ना करेगा. Which is, treat it like real office. जो काम आप office पे नहीं करते हो, घर पे office hours पे वो काम आप नहीं कर सकते हैं. जैसे कि number 1, get well dressed. Office जैसा formals ना सही, पर कुछ comfortable और sober पहन लीजिए. Please night dress पहन के ही मज शुरू हो जाईए. इससे आपके brain को लगेगा कि आप सोने जाने वाले हो. Number 2, don't work on your bed. Trust me on this, 50% problems इससे ही solve हो जाएगा. अगर आपके पास table ना भी हो, तो chair पे बैट पे बिस्टर को table बना जीजिए. Number 3, अगर आपको कोई खाना खाना हो, तो please break के time पे ही खायों. काम करते वक्त नहीं. अब घर पे ही है, तो इसका मतलब यह नहीं, अब कभी भी जा के अपना fridge खोल सकते हैं. Number 4, respect the work time. Work time पे personal काम नहीं, और personal time पे भी walk नहीं. Please understand, वोड़ा सा strict ना होके focus करना almost impossible है. Useful tip number 4, explain people without being sorry. Walking from home का सबसे बड़ा struggle है घर के लोगों को समझाना कि आप चुट्टी पे नहीं हो, अब काम कर रहे हो. Specially आपके घर पे कोई pet हो, तो. Hey, listen buddy, मुझे पता है अभी तू क्या सोच रहा है, पर ऐसा नहीं है, मैं आभी तरह साथ खेल नहीं सकता. Do you understand? तो आप उनको अच्छे से समझाईए कि आपके वार्किंग आवर्स पे वो आपको बॉदर ना करें. Obviously, अगर कोई emergency ना हो तो. अगर फिर भी काम ना वनें, तो well, let me tell you, you have a door. ये तोड़ा रूट जरूर होगा, और I'm sure धिरे धिरे वो सब समझ जाएंगे, और आपके वार्किंग आवर्स को respect करेंगे. अगर ज़रूरत ना हो, तो अपने फोन को silent करके आपने आप से दूर रखिए. अगर आपके काम फोन से related है, तो दूसरे अपके notifications बंद कर दीजिए. रूबिक्स क्यूब, journals, playstations या snacks, कुछ भी potential distractions हो, उसको पहले से ही out of sight कर दीजिए. क्योंकि moment पे fight करने से बहुत बैतर है, पहले से ही अटा देंगे. अब कुछ distractions को पहले से plan नहीं किया जा सकता है. जैसे कि कि किसी का important call आना, या फिर किसी का घर पे मिलने आना. पर उनको tackle करते हुए हमेशा back of the mind ये रहना चाहिए कि this is your working hour. उनको बता दीजिए कि ये आपका working hour है और आप उनको बाद में call करेंगे या बाद में मिल लेंगे. अब अगर कोई noise आपको border करें, तो ऐसा कोई जगा चुनिए जहाँ आपे noise ना आता हो, या फिर use earphones. जाकि अगर ज़रूरत पड़े तो आपको office space से बाहर ना जाना पड़े, वड़ना you never know कहा कौन सा distraction आपके लिए एक कर रहा है, प्लस organized रहने से अब बहुत सारा time भी save कर सकते हो, चलो distractions को तो हटा लिया, आप productivity पे ध्यान दोते हैं, तो tip number 7, break down your walls. एक बार मुझे कुछ important papers zeros करवाने थे, तो तब बहुत रात हो चुका था, तो दुकान बंद हो रहा था, मैं जाके दुकान दर वहिया को request किया, और वो already machine बंद कर चुके, मेरा फिर भी request करने से उन्होंने पूछा कि कितना pages है, हलाकि मेरे पास करीब 100 pages था, पर मैंने बोल 25, तो वो मान गए और copy बनाना भी start कर दी, कुछ दिर बाद मैंने उनको और भी 20-25 pages दिया, और उसके कुछ दिर बाद और भी 25, तो तब वो भईया मुझे बोले कि अगर आप पहले बोलते कि आपके पास इतने सारा pages है, तो मैं start ही नहीं करता, हाँ यहाँ पे मैं थोरा सा dirty tactics ज़रूर यूज किया, पर इससे हम सीख सकते हैं कि अगर एक बड़ा सा काम को छोटे-छोटे हिस्सों में बाट ही आ जाए, तो शुरू करना आसान होता है, और अगर शुरू कर लिया जाए, तो उसको finish करना तो आसान ही होता है, तो आप भी आपके काम को छोटे-छोट और स्नेक्स का ब्रेक टाइम रधिये, खाना खाये और हाइडरेड रहिए, वर्किंग आउर्स के बीच पे छोटा-छोटा-चोटा दो-पाच मिनिट का ब्रेक लेना भी बहुत फाइदे मत होता है, बट माइन यू छोटे ब्रेक्स पे आप फोन या सोशल मीडिया नहीं ये आपके फोकस का बहुत हाम का सकता है, उठिये, थोड़ा सा स्ट्रेच कर लीजिए, थोड़ा सा बैलकॉनी में खड़ा हो जाएए, या थोड़ा सा पानी पी लीजिए, और जितना जल्दी हो सके, गेट बैक टो दो वोट, टिप नमर नाइन, वी प्रिपेर्ट पॉर् सकते हैं, तो उसके लिए mentally prepared रहना बहुत जरूरी है, ताकि कभी ऐसा situation आ जाए, तो आप जल्दी से अपना work mode on करके, जल्दी से वो काम निप्टा सके, टिप नमर 10, be grateful that you still have your job, मुझे पता है कि घर से काम करना शुरू-शुरू में कितना difficult होता, कितना सारा distractions, lack of focus, उपर से कितना सारा work, पर क्या आपको पता है कि पिछले 2 week पे, हमारे देश के लगभग 12 करोर लोग अपने job होए हैं, और शायद उससे भी जादा लोगों को पता नहीं कि कल वो अपने परिवार को क्या किलाएं, क्या आपके problems और headache इन सब के situation से बहतर नहीं है, मुझे लगता है कि आपको grateful होना चाहिए, कि अभी भी आपके पास एक job है, and don't take this for granted, थोड़ा सा ही तो परेशानी है, थोड़ा कोशिश करिए, सब ठीक हो जाएगा, तो ये था work from home को असान करने का 10 useful tips, एक पर पहले से देख लेता है, tip number 1, set a separate working space, tip number 2, set separate working hours, tip number 3, treat it like real office, tip number 4, explain people without being sorry, tip number 5, eliminate the distractions, tip number 6, keep necessary things near, tip number 7, break down your walls, tip number 8, take breaks, tip number 9, be prepared for the unforcing, and lastly tip number 10, be grateful that you still have your job, Good humans, इनी छोटे छोटे चीज़ों को implement करके, आप work from home को आसान मना सकते हैं, और ये वीडियो आप आपके उस दोस्त या कोलिक से शेर कर सकते हो, जो work from home से थोड़ा बहुत परिशान हैं, फिलाल, thank you very much for watching, मैं सत्याजीत और आप देख रहे थे grown updates, मिलते हैं अगली वीडियो कर दो किसम अगल.